Welcome to genius stage. आज की इस वीडियो में हम सीखेंगे गुणा करना बिल्कुल सरल तरीके से। तो इस वीडियो में हम दो अंकों की गुणा करना सीखेंगे, तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज लाइक भी जरूर कीजिएगा। तो चलिए गुणा करने की विधि स्टार्ट करते हैं। पहले प्रश्न में हमें 321 की गुणा 42 से करनी है। तो सबसे पहले हम दो का पहाड़ा इन सभी अंकों में पढ़ेंगे। तो पहले हम दो का पहाड़ा एक बार पढ़ेंगे, फिर हम दो का पहाड़ा दो बार पढ़ेंगे, फिर हम दो का पहाड़ा तीन बार पढ़ेंगे। अभी आपको इस अंक को नहीं देखना है। तो पहले हम दो का पहाड़ा एक बार पढ़ते हैं, तो दो इकना दो, तो हम यहाँ पर लिखेंगे दो। अब हम दो का पहाड़ा दो बार पढ़ेंगे, दो इकना दो, दो दूनी चार, तो हम यहाँ पर लिखेंगे चार। अब हमें दो का पहाड़ा तीन बार पढ़ना है, दो इकना दो, दो दूनी चार, दो तिया छह, तो हम यहाँ पर लिखेंगे छह। अब हम दूसरे अंक की गुणा इन सभी अंकों में करेंगे। तो आपको एक बात का ध्यान रखना है कि आपको पहले स्थान पर कोई भी अंक नहीं लिखना है। तो हम पहले स्थान पर एक गुणा का चिन्ह लगा देंगे, जिससे हमें याद रहे कि हमें इस स्थान पर कोई भी संख्या नहीं लिखनी है। अब हम चार का पहाड़ा एक बार पढ़ेंगे, फिर हम चार का पहाड़ा दो बार पढ़ेंगे, फिर हम चार का पहाड़ा तीन बार पढ़ेंगे। तो सबसे पहले हमें चार का पहाड़ा एक बार पढ़ना है, तो चार इकना चार, तो हम यहाँ पर लिखेंगे चार। अब हम चार का पहाड़ा दो बार पढ़ेंगे, चार इकना चार, चार दूनी आठ, तो हम यहाँ पर लिख देंगे आठ। अब हम चार का पहाड़ा तीन बार पढ़ेंगे, चार इकना चार, चार दूनी आठ, चार तिया बारह, तो हम यहाँ पर लिखेंगे बारह। अब हमने जो नीले पेन से लिखे हैं उन सभी संख्याओं को अब हम जोड़ लेंगे। तो देखिए इस लाइन में दो लिखा है, तो हम यहाँ पर लिखेंगे दो। चार में हम चार को जोड़ेंगे तो आठ आएगा, तो हम यहाँ पर लिखेंगे आठ। छह में हम आठ को जोड़ेंगे तो चौदह आएगा, तो चौदह का हम चार लिखेंगे और हासिल एक जाएगा, तो दो और एक हो जाएंगे तीन, तो यहाँ पर हम तीन लिख देंगे और एक का एक यहाँ पर लिख देंगे। तो इसका उत्तर आया है तेरह हजार चार सौ बयासी। तो कितनी सिंपल तरीके से हमने पहला प्रश्न किया है। अब हम करते हैं दूसरा प्रश्न। तो दूसरे प्रश्न में हमें 632 की गुणा तिरपन से करनी है। तो पहले हम तीन का पहाड़ा इन सभी अंकों में पढ़ेंगे। तो पहले हम तीन का पहाड़ा दो बार पढ़ेंगे, फिर हम तीन का पहाड़ा तीन बार पढ़ेंगे, फिर हम तीन का पहाड़ा छह बार पढ़ेंगे। अभी आपको इस अंक को नहीं देखना है। तो पहले हम तीन का पहाड़ा दो बार पढ़ते हैं, तो तीन इकना तीन, तीन दूनी छह, तो हम यहाँ पर लिखेंगे छह। अब हम तीन का पहाड़ा तीन बार पढ़ेंगे, तीन इकना तीन, तीन दूनी छह, तीन तिया नौ, तो हम यहाँ पर लिख देंगे नौ। अब हम तीन का पहाड़ा छह बार पढ़ेंगे, तीन इकना तीन, तीन दूनी छह, तीन तिया नौ, तीन चौक बारह, तीन पंजे पंद्रह, तीन छह अठारह, तो हम यहाँ पर लिखेंगे अठारह।
अब हम दूसरे अंक की गुणा इन सभी अंकों में करेंगे तो हम पहले स्थान पर कोई भी अंक नहीं लिखेंगे तो यहाँ पर हम एक गुणा का चिन्ह लगा देंगे। अब हम पांच का पहाड़ा दो बार पढ़ेंगे, फिर हम पांच का पहाड़ा तीन बार पढ़ेंगे, फिर हम पांच का पहाड़ा छह बार पढ़ेंगे। तो पहले हमें पांच का पहाड़ा दो बार पढ़ना है। पांच इकाना पांच, पांच दूनी दस, तो दस हम कुछ इस प्रकार से लिखते हैं। तो हम दस का जीरो यहाँ लिखेंगे और एक को हम हासिल में लिख देंगे। अब हम पांच का पहाड़ा तीन बार पढ़ेंगे। पांच इकाना पांच, पांच दूनी दस, पांच तिया पंद्रह, पंद्रह में हम एक हासिल को भी जोड़ेंगे तो हो जाएगा सोलह। तो सोलह कुछ इस प्रकार से लिखा जाता है। तो सोलह का हम छह यहाँ लिखेंगे और एक को हम हासिल में लिख देंगे। अब हम पांच का पहाड़ा छह बार पढ़ेंगे। पांच इकाना पांच, पांच दूनी दस, पांच तिया पंद्रह, पांच चौक बीस, पांच पंजे पच्चीस, पांच छंग तीस। तीस में हम एक हासिल को भी जोड़ेंगे तो इकतीस हो जाएगा। तो हम यहाँ पर लिख देंगे इकतीस। अब हमने जो नीले पेन से लिखे हैं उन सभी संख्याओं को अब हमें जोड़ना है। तो देखिए इस लाइन में छह लिखा है तो हम यहाँ पर लिखेंगे छह, नौ में हम जीरो को जोड़ेंगे तो आएगा नौ, और आठ में हम छह को जोड़ेंगे तो चौदह आएगा, तो चौदह का हम चार लिखेंगे, हासिल एक जाएगा, एक और एक दो होते हैं और एक हासिल को भी जोड़ेंगे तो तीन हो जाएगा और यहाँ पर तीन का तीन आ जाएगा। तो तैतीस हजार चार सौ छियानवे आया है इसका उत्तर। तो हमने दोनों ही प्रश्न बहुत आसान तरीके से गुणा के किए हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज लाइक जरूर कीजिएगा। चैनल पर अगर पहली बार वीडियो को देख रहे हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना। मिलते हैं आपसे जल्दी ही नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much for watching.